Hi friends, good morning. स्वागत है आपके YouTube channel fire study Rajasthan में। तो फ्रेंड्स, आज आपके लिए मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ फायर के, जो DSSB fire operator and जो राजस्थान में फायरमैन की जो वैकेंसी आने वाली है उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड्स, आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स सभी दोस्तों के लिए दिल से हैप्पी होली, आपकी ज़िंदगी में ऐसी ही खुशियाँ आती रही। तो फ्रेंड्स, आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रंग आपको फोम फायर एक्सटिंग्विशर की पहचान करने की अनुमति देता है? Friend, option A blue, option B yellow, option C red, option D cream. तो फ्रेंड, इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा क्रीम। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सी क्लास की आग को बुझाने के लिए किस अग्निशामक यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि जो सी क्लास की आग में गैसीय प्रकार की आग आती है, जैसे एलपीजी, सीएनजी। तो सी क्लास की आग का फ्रेंड जो तापमान होता है 900 डिग्री सेल्सियस से तेरह तेरह सौ डिग्री सेल्सियस तक होता है। और सी क्लास की आग को हम DCP, DCP, chalk powder and सूखी रेती और CO2 से बुझा सकते हैं। तो फ्रेंड, इसका आंसर हो जाएगा शुष्क चूर्ण अग्निशमन यंत्र। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सी क्लास की आग में कौन-कौन से पदार्थ आते हैं? तो फ्रेंड्स, अभी मैंने आपको बताया कि सी क्लास की आग में एलपीजी एंड सीएनजी गैसें आती हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, विद्युत मशीनों या उपकरणों में लगी आग को आग कौन सी श्रेणी में आती है? ऑप्शन ए, सॉरी फ्रेंड्स, इसका आंसर ऑप्शन डी क्लास की आग हो जाएगा कि विद्युत जो धात्विक आग होती है फ्रेंड्स, वो डी क्लास की आग में पाई जाती है। तो फ्रेंड्स, आपको मैं एक एक करके सभी जो, जो आगों के बारे में बताता हूँ फ्रेंड्स। ए क्लास की आग में फ्रेंड्स ठोस प्रकार की आग पाई जाती है, बी क्लास की आग में ज्वलनशील पदार्थ आते हैं और सी क्लास की आग में गैसीय पदार्थ आती है जिनका तापमान 900 डिग्री सेल्सियस से 1300 डिग्री सेल्सियस होता है। और डी क्लास की आग में धात्विक आग होती है और ई क्लास की आग में फ्रेंड्स किचन या इलेक्ट्रॉनिक संबंधित आग होती है। तो फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, डी क्लास की, तो अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, डी क्लास की आग को बुझाने के लिए कौन से अग्निशामक यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर ऑप्शन, सॉरी, इसका आंसर सी टी सी हो जाएगा friends, carbon tetrachloride. D class की आग को हम बुझा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स छः नंबर का, निम्न में से कौन सा रंग गीले गीले रसायन आग बुझाने वाले यंत्र का उपयोग किया जाता है? Option A yellow, option B blue, option C cream, option D red. तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा येलो। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आग से सुरक्षा के तरीके, फायर सेफ्टी टिप्स, की जो आग लगती है तो हम किस प्रकार से सुरक्षित करें अपने आप को, उसकी दो चार पॉइंट है फ्रेंड्स। पहला है फ्रेंड्स, पहला है यदि किसी इमारत में आग लगने पर सबसे पहले चेतावनी की घंटी या फायर अलार्म को बजाना चाहिए या सक्रिय करना चाहिए। दूसरा है फ्रेंड्स, आग लगने पर लिफ्ट का उपयोग नहीं करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, ओनली फॉर सीढ़ियों का ही उपयोग करना चाहिए। अगला है फ्रेंड्स, यदि आप धुएँ की, धुएँ से घिरे हुए हो तो गीले कपड़े से अपना नाक व मुंह को ढक लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये वीडियो था, तो थैंक यू फ्रेंड्स वीडियो को देखने के लिए। वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइबर जरूर करें फ्रेंड्स, और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। और फ्रेंड्स ये असम में जो फायरमैन की जो वैकेंसी आ, आ रही है जिसमें 408 पोस्टें हैं, आप ये फॉर्म भी अप्लाई कर सकते हो। इसके लिए भी मैंने वीडियो बनाए हुए हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हो। तो थैंक यू फ्रेंड्स, मिलता हूँ अगले वीडियो में जल्दी। जय हिंद, जय भारत, गुड लक।